देखो, आज हम बहुत ही इंपॉर्टेंट इशू के बारे में डिस्कस करेंगे, Indemnity issue, ठीक है। जो अभी जो दो वैक्सीन्स हैं Pfizer और Moderna, उसके जो मैन्युफैक्चरर्स हैं वो चाहते हैं कि अगर उनकी vaccine इंडिया वालों को यूज़ करनी है तो उनको इंडेमनिटी देनी पड़ेगी। मैं डिटेल में बताऊंगी कि क्या होता है, लेकिन शॉर्ट में जान लो। इंडेमनिटी का मतलब होता है प्रोटेक्शन अगेंस्ट लॉस, ठीक है। इसका मतलब क्षतिपूर्ति, ठीक है, प्रोटेक्शन अगेंस्ट लॉस। इंडेमनिटी को हिंदी में क्षतिपूर्ति भी कहते हैं। दोनों जो मैन्युफैक्चरर्स हैं वो चाह रहे हैं कि उनको लीगल इंडेमनिटी मिले। तो अब डिटेल में देखते हैं कि इशू क्या है। देखो यार, पहली बात तो यह है कि Pfizer की जो vaccine है वो एकमात्र vaccine है जो कि अप्रूव की गई है डब्ल्यू एच ओ के द्वारा बच्चों के लिए, ठीक है। बच्चों के लिए, कौन से बच्चों के लिए? 18 से कम उम्र में जो 12 से 17 साल के बच्चे हैं उनके लिए सिर्फ Pfizer ही, Pfizer का ही एक ऐसा vaccine है जिसको अप्रूव किया गया है। दुनिया में अभी तक और कोई भी vaccine इस तरीके से अप्रूवल नहीं पा, पा पाया है, ठीक है, जिस तरीके से Pfizer को मिला है बच्चों के लिए। इंडिया ने भी अभी तक नहीं बनाया है ऐसा कोई भी vaccine. इसीलिए अभी Pfizer वाले चाहते हैं, Pfizer और Moderna जो दो vaccine मैन्युफैक्चरर्स हैं वो ये चाह रहे हैं कि उनको अगर भारत में ये vaccine बेचना है, भारतीय सरकार को अगर ये vaccine चाहिए अगर इंडिया में, तो फिर उनको एक लीगल इंडेमनिटी देना पड़ेगा। इसका मतलब ये है कि अगर इन दोनों कंपनी की vaccine को लगाने के बाद कोई भी दिक्कत आती है, कुछ भी होता है, अगर vaccine को कोई भी गलत ठहराता है तो इनके खिलाफ कोई भी एक्शन नहीं लिया जाएगा, क्षतिपूर्ति की जाएगी, ठीक है। तभी इन्होंने कहा है अगर आप लीगल इंडेमनिटी अप्रूव करते हो तो ही हम अपनी vaccine आपको देंगे, ताकि आप बच्चों को लगा सको या बड़ों को लगा सको, ठीक है, क्योंकि इंडिया में vaccine की शॉर्टेज है, है ना। तो देखो, vaccine लगाने से कई तरह की प्रॉब्लम आ रही है, ऐसा लोग कह रहे थे, ऐसा कई सारी रिपोर्ट्स में भी दावा किया गया है, कितना सच है कितना झूठ ये नहीं पता। कह रहे थे कि कई सारे साइड इफ़ेक्ट हुए हैं, जैसे ब्लड क्लॉट हुआ है, उसके बाद कई लोगों को डायबिटीज़ हो गया, पता नहीं, ऐसा कुछ मैंने तो नहीं देखा, मैंने भी लगवाया है, ऐसा कुछ तो हुआ नहीं है। लेकिन जब ऐसा कुछ हुआ, जब कोई भी बीमारी हुई, तो लोगों ने vaccine को बहुत ज़्यादा ब्लेम किया। इंडिया में भी जब सेकेंड वेव आया था, जब डेथ्स हुई थी, तो लोग कह रहे थे कि वो vaccine के कारण हो रहा है, ठीक है। तो vaccine लगवाने के बाद जो ह्यूमन बॉडी में चेंजेस आ रहे हैं, चाहे वो किसी भी तरह के चेंजेस हों, उसको लेकर के vaccine कंपनी पर लोग वो कर रहे हैं, ब्लेम कर रहे हैं कि हाँ इन इस vaccine के कारण ऐसा हुआ है। तो Pfizer की जो vaccine है, एक तो प्रॉब्लम ये है कि कि वो एकमात्र vaccine है जो 12 से 17 साल की उम्र के बच्चों को दी जा सकती है, मतलब 18 से कम उम्र के बच्चों को।
तो जिसकी ज़रूरत बहुत ज़्यादा है, क्योंकि ना इंडिया में अभी तक बच्चों के लिए कोई vaccine नहीं बनी है और बच्चों को जब Corona virus का खतरा मंडरा रहा है बच्चों के ऊपर, तो उनके लिए कोई vaccine ही नहीं है, इसीलिए इस vaccine को लाना बहुत ज़्यादा <clears throat> ज़रूरी है। तो हमारी भारत सरकार कह रही है कि ठीक है, हम इस बारे में फिर से चर्चा करने को रेडी हैं, फिर से इस बारे में बात होगी और शायद अप्रूवल मिल जाए, शायद इनको लीगल इंडेमनिटी मिल जाए, ठीक है। अगर इनको लीगल इंडेमनिटी मिल जाती है तो उससे इनको ये फ़ायदा हो जाएगा कि अगर उनके vaccine को इंडिया में लगवाने के बाद कोई भी तरह की प्रॉब्लम किसी को होती है तो डायरेक्टली हम कंपनी पर कुछ भी क्लेम नहीं करेंगे, कुछ भी ब्लेम हम कंपनी को नहीं कर सकते कि इस कंपनी की vaccine को लगवा के हमारे साथ ऐसा हुआ तो उनको हमको पैसे देने पड़ेंगे, उनको हमें कंपनसेशन देना पड़ेगा, ऐसा कुछ भी हम नहीं कर पाएंगे, ठीक है। ये बहुत ही बड़ी एक बात है, बहुत ही बड़ा एक डिसीजन होगा, क्योंकि अगर उस vaccine को लगवा के कोई प्रॉब्लम आती है तो हम ब्लेम उनको नहीं कर पाएंगे, ठीक है। इसीलिए इंडिया में इतना vaccine vaccine शॉर्टेज के बावजूद भी हमारी भारत सरकार ने अभी तक ये अप्रूवल उनको दिया नहीं है, ठीक है। लेकिन हो सकता है दे दें, है ना, क्योंकि वो vaccine भारत में आने के बाद ऐसा नहीं है कि डायरेक्टली लगाना चालू कर दिया जाएगा, एक बार उसका ट्रायल तो किया जाएगा कि बहुत ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट तो नहीं हो रहा है। देखो, हर vaccine को लगाने के बाद बुखार तो आता ही है, इसको आप साइड इफ़ेक्ट के तौर पे मत देखो। Vaccine सारे ही बहुत सही बनाए गए हैं, बहुत सारे टेस्ट के बाद इसको, बहुत सारे ट्रायल के बाद इसको अप्रूव किया गया है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा, ठीक है। चाहे वो हमारी कोविशील्ड हो, चाहे वो हमारी कोवैक्सीन हो, भारत में जितने भी vaccine लगवाए गए हैं या लगाए गए हैं उसके कारण कुछ भी प्रॉब्लम अभी तक नहीं आई है, ठीक है। तो अगर हम Pfizer और Moderna को भी इंडिया में लाते हैं, अगर हम उनकी ये शर्त मान लेते हैं कि ठीक है इंडेमनिटी हम आपको लीगल इंडेमनिटी प्रोवाइड करेंगे, तो वो अपनी जो vaccine है वो भारत भेजेंगे और हम बच्चों को लगा सकते हैं। ऐसा नहीं कि डायरेक्ट लगा देंगे, हम उसमें भी थोड़ा सा ट्रायल करेंगे, उसके बाद ही लगाया जाएगा। तो डरने की कोई भी बात नहीं है, इसीलिए भारत सरकार सोच रही है कि बच्चों के लिए इसको अप्रूव किया जाए। कई सारी बड़ी बड़ी कंट्रीज़ ने ये अप्रूवल इनको दिया है, ठीक है ना, ये इम्यूनिटी इनको प्रदान करी है कई सारी बड़ी कंट्रीज़ ने, तो इंडिया भी उन्हीं कंट्रीज़ में शामिल हो जाएगा, ठीक है। देखो, वैसे भी ये टारगेट था कि 2021 के लास्ट तक 40% पॉपुलेशन पूरे वर्ल्ड की वैक्सीनेटेड होनी चाहिए, ठीक है। अब वो कितनी हुई है कितनी नहीं, अलग अलग रिपोर्ट्स आ रहे हैं, पर भारत में तो 100 करोड़ पार हो चुका है। ये बहुत ही खुशी की बात है कि लोग जागरूक हो रहे हैं और ख़ुद से vaccine लगवा रहे हैं। Vaccine से बिल्कुल भी मत डरिए, मैंने भी लगवाया है, मेरे दोस्तों ने भी लगवाया है और सभी ने लगवाया है, लगभग सभी ने लगवा लिया है। Vaccine के कारण कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही है, ठीक है। तो इंडेमनिटी इशू यही था। अब देखो, Pfizer और Moderna की जो vaccine है वो अगर इंडिया आ जाती है तो जो vaccine की शॉर्टेज है वो ख़त्म हो जाएगी, ठीक है, और बच्चों को भी vaccine मिलने लगेगा। तो आज के लिए इतना ही, मैंने डिटेल में आपको बता दिया है कि इशू क्या है। तो अब आगे अगर कोई भी अपडेट आएगा तो मैं इस बारे में भी आपको अपडेट करती रहूँगी, ठीक है। अगर आपको कोई डाउट या कन्फ्यूजन हो तो आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं। Thank you.